हाय एवरीवन, तो आज हम पॉलिटी का लेक्चर टू देख लेते हैं, रिवीजन लेक्चर, ठीक है, टू। कल एक बार क्विक रिवीजन देख लेते हैं हमने क्या क्या चीज़ें देखी थी, क्योंकि देखो जो भी करंट अफेयर्स आपके रहते हैं वो तो एग्जाम में पूछे ही जाते हैं, लेकिन जो स्टैटिक पार्ट भी होता है ना, तो वो स्टैटिक पार्ट जो होता है क्योंकि वो बॉडी कहीं ना कहीं न्यूज़ में रहती है, ठीक है, वो स्टैटिक पार्ट न्यूज़ में बना रहता है, इस वजह से वो करंट अफेयर से फिर वहाँ से स्टैटिक पूछा जाता है, ठीक है। तो हम इसलिए उनको थोड़ा सा अच्छे से पढ़ना ज़रूरी है। और कल जैसे हमने देखा था कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के बारे में, ठीक है, प्रतिस्पर्धा आयोग, कैग के बारे में देखा था, यानी कि नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, और लॉ कमीशन ऑफ इंडिया के बारे में देखा था, then C V C केंद्रीय सतर्कता आयोग के बारे में देखा था। फिर हमने कुछ जो पोर्टल थे, है ना, जैसे आ, कौन से पोर्टल थे, इंडिया करके था, ठीक है, I N D E A था एक, है ना, तो ये ई गवर्नेंस जो नेशनल ई गवर्नेंस हुई थी तो उससे रिलेटेड था। Then हमने देखा था संतुष्ट पोर्टल, ठीक है, संतुष्ट पोर्टल देखा था। फिर हमने एक प्रगति देखा था, ठीक है, क्यों है ये प्रगति। फिर गुड गवर्नेंस इंडेक्स की बात हमने की थी, गुड गवर्नेंस इंडेक्स। और हमने क्या बात की थी, डेमोक्रेसी इंडेक्स के बारे में भी बात की थी। और one nation one ration card को हमने पढ़ा था, तो काफ़ी सारी चीज़ें हमने डिस्कस करी थी, है ना। लोकपाल पढ़ा था, ठीक है, लोकपाल के बारे में पढ़ा था। तो ये सब क्योंकि करंट अफेयर्स में थे इस वजह से ये इम्पोर्टेंट थे। आज जो हम देख लेते हैं वो आ, सारे ही हम वही वही बॉडी देखेंगे इम्पॉर्टेंट जो है, मतलब आपको मेन इम्पोर्टेंस पता होनी चाहिए कि कौन किस चीज़ को अभी ज़्यादा फोकस करना चाहिए, है ना, क्या क्या पूछा जा सकता है। तो सबसे पहले क्या आएगा, जो टॉपिक है आज का वो क्या होगा, पार्डनिंग पावर्स, ठीक है, क्षमादान करने की शक्तियाँ, यानी कि जो प्रेसिडेंट और गवर्नर को मिली हुई है ना क्षमा करने की पावर, क्योंकि ये जैसे राजीव गांधी का केस हो गया कि उसमें बार बार मर्सी पिटिशन फाइल हो जाती है ना, ये सारी चीज़ें होती हैं, और दो तीन केसेस और हैं जहाँ पे ये न्यूज़ में था। तो पार्डनिंग पावर्स, क्षमादान करने की शक्ति जो होती है प्रेसिडेंट को जो मिली है वो आर्टिकल 72 में है, ठीक है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 72 में है, और गवर्नर को मिली है, इसमें ही आप 89 को ऐड कर दोगे तो 161, ठीक है, तो 161 जो आर्टिकल है उसमें किसको मिली है, गवर्नर को मिली है। अब जो क्षमादान करने की जो शक्तियाँ होती हैं वो जो गवर्नर की होती है वो लिमिटेड होती है, ठीक है, गवर्नर की लिमिटेड क्यों होती है, क्योंकि ये क्या है, ये जो डेथ सेंटेंस है, ठीक है, डेथ सेंटेंस को ये पार्डन नहीं कर सकते हैं, ठीक है, कम्प्लीटली जो पार्डन करने की जो शक्ति है वो किसकी है, प्रेसिडेंट की ही है, ठीक है। तो प्रेसिडेंट को ही ये पावर है कि वो क्या कर सकते हैं, डेथ सेंटेंस को भी कैंसिल कर सकते हैं, लेकिन जो गवर्नर है वो उसको केवल सस्पेंड कर सकता है, उसको पूरी तरह से पार्डन नहीं कर सकता, ठीक है। और जो फोर्सेस, जो कोर्ट मार्शल होते हैं तो उनके अगेंस्ट भी वो पार्डन नहीं कर सकता, ठीक है, केवल जो प्रोसीजर है उसको थोड़ा बहुत चेंज कर सकता है लेकिन पार्डन नहीं कर सकता। तो ये एक मेन डिफरेंस है, ओके। बाकी जो दूसरी चीज़ याद रखनी है that is pardon क्या होता है। पार्डन मतलब एक तो पूरी तरह से डेथ को क्या कर देना, जो डेथ का जो प्रोविज़न है उसको क्षमा कर देना, ठीक है, क्षमादान कर देना पूरी तरह से। दूसरा जो है पार्डन के बाद आता है क्या? लघुकरण जिसे बोलते हैं हिंदी में, क्या बोलते हैं? कम्यूटेशन, ठीक है। कम्यूटेशन मतलब क्या होता है कि रिप्लेस करना, ठीक है, रिप्लेस करना कि जो कोई भी आपको बहुत ज़्यादा मतलब जैसे सीवियर पनिशमेंट मिला है तो उसको सीवियर की जगह पे क्या कर देना, लेस सीवियर बना देना, ठीक है, लेस सीवियर पनिशमेंट। तो ये इसको हिंदी में इसीलिए बोलते हैं लघुकरण, है ना, यानी कि कम कर देना, तो ये लघुकरण, तो हिंदी में भी याद रखना लघुकरण। और दूसरा जो है रिप्राइव आता है, ठीक है, रिप्राइव। तो रिप्राइव में क्या होता है कि ये रिप्राइव का मतलब है प्रविलंबन, ठीक है, प्रविलंबन। तो इसमें क्या होता है कि टाइम देना, मतलब कि जो डेथ सेंटेंस के लिए अगर आपने अप्लाई किया है, ठीक है, तो उसको क्या करना, आ, मतलब आपने पार्डन के लिए अप्लाई किया है तो डेथ सेंटेंस आपका क्या हो जाएगा, डिले हो जाएगा, ठीक है, कि आपका जो थोड़ा बहुत डिले हो सकता है कि अभी आपको सिक्स मंथ के अंदर का मतलब बोल दिया गया था कि आपको जैसे डेथ सेंटेंस हो जाएगा, लेकिन तब तक आपने जो क्षमा याचिका वो थी, क्षमा के लिए पार्डन के लिए अप्लाई किया, तो इसमें आपका थोड़ा डिले हो सकता है कि चलो ठीक है सिक्स मंथ नहीं, आफ्टर एट मंथ और टू मंथ आपको और दे दिया जाएगा, है ना। तो ये होता है प्रविलंबन यानी कि रिप्राइव। फिर दूसरा जो होता है वो क्या होता है, रिस्पाइट, है ना, जैसे नाम से ही पता है रिस, रिस से क्या होता है, रेस्ट यानी कि विराम, है ना, तो इसको बोलते हैं विराम यानी कि रिस्पाइट। ये राइटिंग ख़राब ही रहेगी तो इसको बस आप बस समझ लो, है ना। तो रिस्पाइट का मतलब क्या होता है कि उसको क्या कर देना, कुछ स्पेशल जो केसेस होते हैं, स्पेशल जैसे कि कोई महिला है वो प्रेग्नेंट है, है ना, तो उस टाइम पे वो क्या कर देना, जो सज़ा है उसको थोड़ी टाइम के लिए उस पर विराम लगा देना, है ना, स्पेशल कंडीशन में। Then remit जो होता है, रिमिट का मतलब क्या होता है कि परिहार, ठीक है, जो रिमिशन होता है उसका मतलब क्या होता है, परिहार। तो इसको क्या बोलते हैं कि कम किया जाना, मतलब कि लेसर पनिशमेंट दिया जाना, ठीक है। लेसर पनिशमेंट कैसे कि अगर दो साल तक की सज़ा किसी को मिली है तो उसको दो साल की जगह पे एक साल कर दिया जाए, ठीक है, वन ईयर। तो एक साल में भी मतलब ऐसा है कि सज़ा वही रहेगी, उसका नैरेटिव जो है एज it is रहेगा, है ना, वो चेंज नहीं होगा, केवल क्या होगा जो उसका टाइम है वो कम कर दिया जाएगा, मतलब एक साल की जगह पंद्रह साल है तो पंद्रह साल की जगह दस साल कर दिया जाएगा, ठीक है। बाकी वही है कि जो मर्सी पिटिशन है, ठीक है, मर्सी पिटिशन यानी कि दया याचिका, ठीक है, दया याचिका जो है प्रेसिडेंट के पास जाती है, प्रेसिडेंट इसको जो home affairs, ministry of home affairs है उनको भेजते हैं। फिर उसके बाद जो वहाँ से रिलेटेड जो कंसर्निंग जो स्टेट होते हैं, रिलेटेड जो राज्य होते हैं, वहाँ से एडवाइस ली जाती है, फिर डिस्कस करके फिर इसको प्रेसिडेंट के पास वापस भेजा जाता है, ठीक है। तो इस तरह से ये प्रोसीजर चलता है। दूसरा जो हम देख लेते हैं, ठीक है, तो हमने ये सारा पढ़ लिया कि पार्डन, कम्यूटेशन, रिप्राइव, रिस्पाइट और रिमिशन, ठीक है। और seventy two article and one sixty one किसका है, गवर्नर का, ठीक है, प्रेसिडेंट का है सेवेंटी टू। नेक्स्ट जो है न्यूज़ में क्या था, doctrine, doctrine of adverse पोजीशन, ठीक है, डॉक्ट्रिन ऑफ एडवर्स पोजीशन। तो इसमें ये बोला जाता है कि कोई भी जैसे ये लैंड है, ठीक है, यानी कि ये पीस ऑफ लैंड है, कोई भूमि का टुकड़ा है, अगर यहाँ पे किसी ने बारह साल से क्लेम नहीं किया है, ठीक है, फिफ्टीन ईयर से किसी ने भी क्लेम नहीं किया है और आप मतलब इसको देख रहे हो, है ना, आप इसके रियल ओनर नहीं हो, कोई और इसका रियल ओनर है, लेकिन फिफ्टीन ट्वेल्व ईयर्स तक क्लेम नहीं किया गया, तो ये इसके जो रियल ओनर है वो आप बन जाओगे, ठीक है। तो इसका बस ये कंसेप्ट याद रखना, डॉक्ट्रिन ऑफ पोजीशन जो है, एडवर्स पोजीशन, उसका मतलब ये होता है। दूसरा जो बार बार न्यूज़ में रहता है, ये हर दिन ही न्यूज़ में रहता है, वो क्या रहता है, ए जी आई, ठीक है, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया। तो ये आज भी न्यूज़ में रहेगा, कल भी न्यूज़ में रहेगा, ठीक है। अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, इसी को क्या बोलते हैं, महान्यायवादी, ठीक है, भारत का महान्यायवादी। तो ये कौन से आर्टिकल में मेंशन है, आर्टिकल 76, ठीक है, आर्टिकल 76 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन है ये। और इसी के बाद वो याद रखना आप कि सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया जो होता है उसका कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं है, ठीक है, तो ये भी पता होना चाहिए। एजीआई के बारे में ये कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है क्योंकि 76 में मेंशन है, अपॉइंटमेंट किसके द्वारा होता है, प्रेसिडेंट के द्वारा होता है, और इनका जो टर्म है, ठीक है, टर्म वो कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं है, ठीक है, वो मेंशन नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन में, तो ये याद रखना। ये क्योंकि जो प्रेसिडेंट के जो आ, के प्लेजर में मतलब ये क्या करता है, कभी तक भी बना रह सकता है, ठीक है, तो टर्म कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं है। दूसरी चीज़, इसके लिए क्वालिफिकेशन, एजीआई बनने के लिए जो क्वालिफिकेशन है वो क्या होनी चाहिए, क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, let me, qualification होनी चाहिए कि वो क्या हो, uh, सबसे पहले तो वो he shall be he shall be qualified to be a supreme court जज, है ना, उसको मतलब योग्य होना चाहिए कि वो सुप्रीम कोर्ट का जज बनने के योग्य हो, इस तरह से उसको क्वालिफाई होना चाहिए। अब दो तरह के मतलब इसमें प्रोविज़न है, एक तो या तो उसने फाइव ईयर क्या किए हो, कंप्लीट किए हों, ठीक है, फाइव ईयर हाई कोर्ट का जज रहा हो, ठीक है, हाई कोर्ट का जज रहा हो, या फिर दस सालों तक क्या किया हो, एडवोकेट के तरह से उसने प्रैक्टिस किया हो, ठीक है, एडवोकेट वो रहा हो किसी भी हाई कोर्ट में कहीं पे भी, ठीक है, तो ये है। तो पाँच साल का तो मतलब ये हाई कोर्ट का जज या फिर टेन ईयर का क्या हो, उसका एडवोकेट के रूप में उसने काम किया हो, ठीक है, तो ये होती है। दूसरा, अगर हम एजीआई के बारे में बात करें कि वो किसको मतलब क्या क्या उनके फंक्शनल होते हैं, तो वो किसको रिप्रेजेंट करता है, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, ठीक है, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को रिप्रेजेंट करता है। उनके जो जुडिशियल मैटर होते हैं, अभी जो यूपीएससी जिहाद वाला जो चला है ना, तो उसमें भी आई जो एजीआई है वो एजीआई या फिर जो सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया है, तो वो अपना पक्ष रख रहे हैं ना इस चीज़ पे। तो ये <clears throat> मतलब सारी चीज़ें आपको लिंक करके ही पढ़ना चाहिए कि क्या क्या कहाँ से लिंक है, है ना। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का क्या होता है, जुडिशियल मैटर पे वो क्या करते हैं, एक तरह से डिफेंड करता है ना, जैसे लॉयर बोलते हैं तो लॉयर ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का हो जाता है। और he is not a full time member of the government, ठीक है, है लॉयर है लेकिन क्या है, full time member of the government नहीं है, ठीक है, full time member of the government नहीं है। और ये क्या है कि जो पार्लियामेंट की जो जितनी भी प्रोसीडिंग्स होती हैं, ठीक है, चाहे वो लोकसभा राज्यसभा में हो, उस पर ये क्या करता है, प्रोसीडिंग में ये पार्टिसिपेट कर सकता है, ठीक है, लेकिन can not vote, but can not vote, तो वोट जो है नहीं दे सकता, ठीक है, तो ये चीज़ पता होनी चाहिए। दूसरा ये है कि 143 आर्टिकल जो आपको पता होगा, इसको क्या बोलते हैं, I love you, है ना, 143, ये 143 जो आर्टिकल है, यानी कि अब इसका मतलब तो पता ही होगा कि वन जो मीनिंग है for one letter and four मतलब है लव में फोर लेटर आते हैं ना, L O V E, and three मतलब ये भी बताना पड़ रहा है वाई ओ यू यू, है ना। तो इसमें क्या होता है कि जो जब भी कभी जो प्रेसिडेंट है, ठीक है, उनको सुप्रीम कोर्ट से अगर कोई भी एडवाइस लेनी होती है, ठीक है, तो वो 143 आर्टिकल के अंतर्गत ही क्या करते हैं, उसको लेते हैं। ओके, तो ये हो गया हमारा एजीआई के बारे में। अब जो नेक्स्ट हमारा टॉपिक है that is promotion of Hindi, ठीक है, प्रमोशन ऑफ हिंदी के बारे में ये न्यूज़ में था और आपको भी पता है कि फोर्टीन सितंबर को हिंदी दिवस भी मनाया गया था, फोर्टीन सितंबर को। तो प्रमोशन ऑफ हिंदी जो है हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन है, कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट सेवनटीन में है, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट सेवनटीन में ये है, ठीक है। और इसमें क्या है, आ, मतलब जो ऑफिशियल हमारी जो लैंग्वेजेस हैं वो मतलब पूरी लैंग्वेजेस के बारे में कितने आर्टिकल में है, article three four three to three five one, ठीक है, three four three to three five one में है। और जो हमारा लैंग्वेज से रिलेटेड जो सूची है, अनुसूची लैंग्वेज से रिलेटेड शेड्यूल है, तो वो किसमें, एट्थ शेड्यूल में मेंशन है, ठीक है। एट्थ शेड्यूल में हमारी ट्वेंटी टू लैंग्वेजेस हैं, ठीक है। अब फोर्टीन्थ ऑफ सितंबर को, फोर्टीन्थ सितंबर नाइनटीन फोर्टी नाइन में हिंदी को प्रमोट करने के लिए, हिंदी को प्रमोट करने के लिए एक रेजोल्यूशन लाया गया, ठीक है। और उसके बाद पहली बार जो था फोर्टीन सितंबर 1953 से जो फर्स्ट हिंदी डे जो था वो मनाया गया था, ठीक है। हिंदी दिवस जो पहला हिंदी दिवस था वो उन्नीस सौ तिरपन में मनाया गया था, चौदह सितंबर को, हिंदी को प्रमोट करने के लिए, ठीक है, हिंदी को प्रमोट करने के लिए। अब हिंदी के अलावा जो हमारी जो राजभाषा है, ऑफिशियल लैंग्वेज है, वो इंग्लिश भी है, ठीक है। तो ये भी आपको पता होना चाहिए, हिंदी के अलावा इंग्लिश भी ऑफिशियल लैंग्वेज है। जो ऑफिशियल लैंग्वेज एक्ट था, ठीक है, ऑफिशियल लैंग्वेज एक्ट 1963 का, तो इसके तहत है ये, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना। अब मैंने यहाँ पे एट्थ शेड्यूल के बारे में बताया, तो नाइन्थ शेड्यूल भी न्यूज़ में थी, ठीक है, नाइन्थ शेड्यूल न्यूज़ में थी। नाइन्थ शेड्यूल के बारे में शायद हमने हाल ही में भी पढ़ा था, है ना, न्यूज़ में क्यों पढ़ा था ये याद नहीं आ रहा, नाइन हाँ नाइन्थ शेड्यूल में इसीलिए पढ़ा था क्योंकि केशवानंद भारती की जो थी अभी ही पास्ड अवे है ना? तो केशवानंद भारती काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नाम है उनका इस जो बेसिक स्ट्रक्चर होता है कॉन्स्टिट्यूशन का, उससे रिलेटेड। तो यहाँ पे ये नाइन्थ शेड्यूल में क्या था, ये फ़र्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा आया था, ठीक है? फ़र्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा आया था, जो क्या करता है कि इस अगर अनुसूची में आपने कुछ भी मैटर को डाल दिया है तो उसमें जुडिशियल रिव्यू नहीं हो सकता है ना? तो इसी चीज़ पे केशवानंद भारती ने ऑब्जेक्शन किया था क्योंकि इनके जो लैंड का जो इशू था वो इसको इस वाले उसमें डाल दिया था अनुसूची में तो इसमें जुडिशियल रिव्यू हो नहीं सकता था मतलब कोर्ट अपना कुछ भी इसमें जजमेंट नहीं दे सकता था, है ना? तो ये जो इस टाइम पे ये इसलिए था न्यूज़ में क्योंकि जो एस सी एस टी जो थे S C S T reservation को बोला जा रहा था, उनकी ये डिमांड थी कि इनको रिजर्वेशन की डिमांड को इसमें नाइन शेड्यूल में डाल दिया जाए, है ना? ताकि उसमें जुडिशियल रिव्यू ना लग सके। अब जो ये जो जुडिशियल रिव्यू होता है तो ये केस आया था, ठीक है? I I R Kohli versus Tamil Nadu case था। तो उसमें जो नाइन्थ शेड्यूल को बोला गया कि नाइन्थ शेड्यूल को भी क्या होगा, चीज़ें उसमें जुडिशियल रिव्यू के लिए उसमें एप्लीकेबल होगा, ठीक है, ये बोला गया था। अब इसमें जो है डुअल टेस्ट होता है, डुअल टेस्ट देखा जाता है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कि क्या होता है कि कोई भी अगर आप कोई भी मतलब जो उसमें डाले हैं मैटर्स तो क्या वो फंडामेंटल राइट्स को वायलेट कर रहे हैं, ठीक है। दूसरा चीज़ है कि क्या वो बेसिक स्ट्रक्चर से के साथ छेड़खानी हो रही है, तो अगर इनका जवाब मतलब यस होता है that means वो क्या बन जाएगा, वो बन जाएगा अनकॉन्स्टिट्यूशनल, ठीक है, वो बन जाएगा अनकॉन्स्टिट्यूशनल। तो ये होता है इसमें जुडिशियल रिव्यू। तो ये नाइन शेड्यूल का ये बता दिया। दूसरा जो टॉपिक है यूसीसी, ठीक है, यूसीसी, ठीक है, यूसीसी क्या था, यूनिवर्सल सिविल कोड, ठीक है, यूनिवर्सल सिविल कोड। इसका मतलब ये था कि पहले तो ये देख लो कि ये न्यूज़ में क्यों था, ये न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि आपको पता है गोवा में है, ठीक है, गोवा में क्या है, ये सिविल कोड है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे जो जितने भी मुस्लिम्स हैं वो मतलब पॉलीगैमी यहाँ पे नहीं कर सकते हैं ना। पॉलीगैमी मतलब कि multiple marriages are not allowed है ना, मल्टीपल मैरिजेस अलाउड नहीं है यहाँ पे, मुस्लिम्स नहीं कर सकते। तो यहाँ पे इसका पालन होता है। तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट का कहना था कि बाकी के जो स्टेट है उनको भी मतलब वो भी अपना जो है इसमें इनिशिएटिव ले सकते हैं। और ये किस में आता है, आर्टिकल 44, ठीक है, आर्टिकल 44, आर्टिकल 44 में आपको पता है हमारे directive principle of state policy है, नीति निर्देशक तत्व हैं, ठीक है। अब यहाँ पे मेन जो एक फेमस केस था वो था 1985 का केस, ठीक है, 1985 का शाह बानो केस, ठीक है, शाह बानो केस था। इसके बाद से जो ये यूनिफाइड जो सिविल कोड है इसके बारे में बात की गई थी, ठीक है। तो यहाँ पे बस यही बोला गया है कि जितने भी रिलीजन हैं तो उनका एक जैसा स्ट्रक्चर होना चाहिए मैरिज, फैमिली और डिवोर्स को लेके, है ना, कि एक सिविल कोड होना चाहिए, यूनिफाइड सिविल कोड, कि जिससे क्या हो सके कि अलग अलग जैसे हिंदू मैरिज एक्ट है अभी, है ना, क्रिश्चियनिटी का अलग है, तो इस और मुस्लिम पर्सनल लॉज हैं, तो ये ना हो कि एक सिविल कोड एक यूनिफाइड बन जाए ताकि आसानी रहे हर चीज़ में, है ना? तो यही है। नेक्स्ट जो है वो रेलवे से रिलेटेड है, ठीक है? तो रेलवे का आपको पता है कि प्राइवेटाइजेशन ऑफ़ रेलवे की बात हो रही थी, है ना? प्राइवेटाइजेशन ऑफ़ रेलवे लेकिन यहाँ पे अभी जो न्यूज़ में था, ये क्या था? एक तेजस जो रेलवे थी, ठीक है? तेजस रेलवे ते, तेजस एक्सप्रेस, ठीक है? तो वो चलाई गई थी कहाँ से? दिल्ली टू लखनऊ, ठीक है? दिल्ली टू लखनऊ चलाई गई थी। अब ये जो तेजस है, ठीक है? तेजस जो थी, इसको क्या बोला जाता है? इंडिया की first semi high speed fully AC train, ठीक है? Semi high speed fully AC train बोला जाता है पहली इंडिया की, और जिसको रेलवे नहीं बना रहा है, यही मेन है कि क्या याद रखना, रेलवे इसको नहीं बना रहा है, इसको कौन बनाएगा? आईआरसीटीसी मतलब इसको आईआरसीटीसी को बोला गया कि ये ही इसको ऑपरेट करेंगे, ठीक है, रेलवे नहीं करेगा, और प्राइवेट प्लेयर्स का भी इसमें इन्वॉल्वमेंट रहेगा। और नेक्स्ट जो न्यूज़ है वो देख लेते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ क्या थी कि सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट थी, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आई थी कि जो इंटरनेट है, ठीक है, इंटरनेट कैसा रहेगा, ये मतलब इंटरनेट क्या होता है, एज अ बेसिक राइट है ना। और ये भी बोला था कि जो आ, हमारा जो फंडामेंटल राइट्स में फ्रीडम ऑफ स्पीच है, तो फ्रीडम ऑफ स्पीच और जो एक्सप्रेशन है, एक्सप्रेशन थ्रू इंटरनेट, ठीक है, expression through internet that is that is regarded as a, क्या रिगार्ड किया जाएगा उसका, एज अ फंडामेंटल राइट्स, ठीक है। तो ये बोला गया था जम्मू कश्मीर में आपको पता है कि इंटरनेट इंटरनेट जो था उसको मतलब टू जी कर दिया गया था, कहीं कहीं पे पूरी तरह से हटा दिया गया था, ठीक है। आर्टिकल नाइनटीन टू में हमारा ये आता है। और सुप्रीम कोर्ट ने यही बोला था कि यहाँ पे मतलब फॉलो होना चाहिए क्या, प्रिंसिपल ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी, ठीक है। प्रिंसिपल ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी मतलब क्या होता है कि जो भी पनिशमेंट है, ठीक है, जो पनिशमेंट है वो क्या होना चाहिए, प्रोपोर्शनल होना चाहिए टू द क्राइम, है ना। कि मतलब ऐसा नहीं है कि आप, आपने अगर सपोज़ कोई आपने कहीं छोटी मोटी कहीं पे चोरी कर ली है, थेफ्ट हो गया, ठीक है, चोरी किया आपने, तो चोरी के बाद आपको क्या कर दिया जाएगा, आपको डेथ पनिशमेंट दे दिया जाएगा, है ना, डेथ सेंटेंस दे दिया जाएगा। तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि मतलब छोटी सी चीज़ों के लिए आपको ये सारी चीज़ें नहीं होनी चाहिए। केवल क्या होना चाहिए, जो आपका मतलब इसमें वैलिड होना चाहिए कि आपको थोड़ी बहुत सज़ा दे के आपने जो चोरी किया उसको वापस लौटा दें, इस तरह का होना चाहिए। तो यहाँ पे भी इस तरह बोला गया है कि जहाँ पे जम्मू कश्मीर के जो जो पार्ट है जहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, जहाँ पे नहीं हैंडल हो रही है, केवल उन पार्ट में ही क्या किया जाए, इंटरनेट को रिस्ट्रिक्ट किया जाए, बाकी के पार्ट में नहीं किया जाए, ठीक है। तो ये चीज़ बोला गया है क्योंकि और सस्पेंड जो होता है किस तरह से सस्पेंड किया जाता है इंटरनेट, है ना, जहाँ पे आपने देखा होगा कर्फ्यू लग जाता है, वो सब चीज़ें होती हैं। फिर आ, आ, क्या होता है ये टेलीग्राफ, ठीक है, टेलीग्राफ जो एक्ट है, टेलीग्राफ एक्ट 1885 का, उसके थ्रू सस्पेंड किया जाता है। और आपने IT act तो सुना ही है, बहुत ज़्यादा न्यूज़ में ये रहता ही है हर बार। IT act जब हमने बैन किया अपनी जो बहुत सारी जो चाइनीज़ ओरिजिन की जो ऐप थी उनको बैन किया, तो ये IT act के थ्रू इंटरनेट भी सस्पेंड किया जाता है। और सीआरपीसी, ठीक है, तो ये तीन माध्यमों से क्या किया जाता है, इंटरनेट को सस्पेंड किया जाता है। 1973 का है सीआरपीसी। ओके, नेक्स्ट जो है न्यूज़ में कुछ कम्युनिटीज़ थी, ठीक है, जैसे ब्रो कम्युनिटी के बारे में आपने सुना होगा, ठीक है, बी आर यू कम्युनिटी, तो ये तीन स्टेट में है, ठीक है, तो इसको आप याद रख सकते हो ए टी एम के थ्रू, ठीक है, A T M, A for Assam, T for Tripura and M for Mizoram, ठीक है, तो मिज़ोरम के मेनली ये थी, लेकिन अभी तीनों स्टेट्स में ये हैं, ठीक है। और यहाँ पे त्रिपुरा में आपको पता होगा इनको इनको क्या बोला जाता है, रियांग ट्राइब भी बोला जाता है, ठीक है, रियांग रियांग ट्राइब इनको बोला जाता है। और इनका एक त्रिपुरा में फेमस डांस भी होता है, इसको बोलते हैं होजागिरी डांस, ठीक है, होजागिरी डांस। तो यहाँ पे आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड भी ये हो गया होजागिरी डांस। इसके अलावा जो थी बाकी की जो कुछ कम्युनिटीज़ थी, जैसे कि ट्राइबल कम्युनिटीज़ हैं, ठीक है, उनका नाम है परिवारा, ठीक है, परिवारा याद रखना, परिवारा एंड तलवारा एंड सिद्धि, ठीक है, परिवारा, तलवारा एंड सिद्धि। तो ये ट्राइब अगर आ जाए कि ये कहाँ की ट्राइब है, तो ये है कर्नाटका की ट्राइब, ठीक है, कर्नाटका की ट्राइब है। तो इनको ये बोला गया था कि इनको एसटी स्टेटस देने के लिए बिल लाया गया था, ठीक है। एसटी स्टेटस जो था, एसटी की जो शेड्यूल ट्राइब है उसके जो डेफिनेशन है वो कहाँ पे मेंशन है, आर्टिकल 366 में, ठीक है, आर्टिकल 366 के 25 क्लॉज में ये मेंशन है। और शेड्यूल जो ट्राइब है उनको मतलब 342 में जो उनका प्रोटेक्शन है उनके बारे में उल्लेख है, ठीक है, 342 में उल्लेख है उनके प्रोटेक्शन के बारे में, ठीक है। और तो हमने मतलब आज क्या क्या चीज़ें देखी, काफ़ी सारी चीज़ें हमने डिस्कस की, जैसे हमने हिंदी लैंग्वेज को प्रमोट करने के लिए क्या क्या प्रोविज़न है और हिंदी दिवस कब से मनाया जाता है वो सब देखा है ना। आप ये बताना कि जो हमारी मदर टंग है वो कौन से आर्टिकल में मेंशन है कि उसको प्रमोट किया जाए, है ना, वो चीज़ आप बता सकते हो अगर बताना चाहो। और बाकी के हमने देखा यूनिफॉर्म सिविल कोड है ना, यूसीसी है ना, सॉरी मैंने शायद इसको यूनिफाइड बोल दिया, तो इसको क्या है यूसीसी यानी कि यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में देखा। फिर हमने जो था एजीआई के बारे में देखा है ना, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया। फिर हमने जो ये जो ट्राइब है ये सारी देखी। और इसके अलावा हमने क्या देखा, जो रेलवे है, ठीक है, उसको प्राइवेटाइज करने के बाद तेजस के बारे में हमने देखा। इंटरनेट जो है बेसिक राइट उसको बोला गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, है ना। और जो हमने क्षमा करने की शक्ति है, पार्डनिंग पावर्स ऑफ प्रेसिडेंट, तो ये सारी चीज़ें भी हमने डिस्कस की।
और शायद सिडिशन मैंने डिस्कस नहीं किया क्योंकि सिडिशन जो है हर दिन ही न्यूज़ में रहता है। सिडिशन मतलब क्या होता है? देशद्रोह या राजद्रोह, ठीक है, देशद्रोह या राजद्रोह कौन सा इसमें याद रखना है आप I P C one twenty four का ए है, ठीक है, जो डील करता है सेडिशन से। इसमें मतलब कोई भी सिंबल, कोई भी वर्ड के थ्रू आप क्या कर रहे हो, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अगेंस्ट मतलब कुछ आर्म्ड रिबेलियन या फिर वायलेंस अगर कर रहे हो तो उसको क्या करेंगे, मतलब उसको आपको कंसीडर किया जाएगा कि आपने सेडिशन एक्टिविटी में आपका एम्प्लॉय वो रहा है, ठीक है, इन्वॉल्वमेंट रहा है। तो जैसे बाल गंगाधर तिलक के पास ये लगा था 1922 में, महात्मा गांधी जी के पास ट्रायल चला था, है ना। तो यहाँ पे क्या होता है कि आप ये नॉन बेलेबल ऑफेंस होता है, नॉन बेलेबल ऑफेंस, और यहाँ पे जो है गवर्नमेंट जॉब्स के लिए आप अप्लाई नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं हमने डिस्कस की। Thank you, have a nice day.